Hello friends, welcome to RC info. मेरा नाम रीता चौधरी। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। ऐसे ही अपना और अपने फैमिली वालों का ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, मस्त रहें। और जो भी न्यू व्यूअर्स हैं, ओल्ड व्यूअर्स हैं, उन लोगों के लिए मैं बता दूं कि हमारे चैनल पर एवरी वीक एक एमसीक्यू सीरीज़ आती है। इसके अलावा एक पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड वीडियोज़ आते हैं। जब वो पर्टिकुलर टॉपिक खत्म हो जाता है तो अदर टॉपिक से रिलेटेड वीडियोज़ आते हैं। अभी तक जितने भी वीडियोज़ आए हैं उनके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, तो अगर आपको वो वीडियोज़ देखने हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक ओपन करके वो वीडियोज़ देख सकते हैं। और वीडियोज़ पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और प्रॉपर notification के लिए bell icon का बटन भी प्रेस कर दें। टेलीग्राम का भी लिंक दे रखा है जहां पर कि मैं जितने भी वीडियोस आते हैं उनसे रिलेटेड पीडीएफ में शेयर करती हूँ, तो आप चाहें तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है plasmapheresis. Plasmapheresis में plasma नाम आपने सुना ही होगा। अब हम जानते हैं Apheresis. Apheresis क्या है? Apheresis एक ग्रीक वर्ड है क्योंकि ये ग्रीक लैंग्वेज से लिया गया है। कहीं कहीं पे इसको लैटिन वर्ड के नाम से भी इंट्रोड्यूस किया गया है कि ये लैटिन वर्ड है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली जगह पे इसको ग्रीक वर्ड माना गया है। ठीक है, ये जो इसका जो मीन्स है Apheresis का, इसका मीन्स है टू रिमूव और टू टेक अवे, मतलब अलग करना या दूर ले जाना। अब जो Apheresis टेक्निक थी ये फर्स्ट टाइम डेवलप हुई 1950 में। अब ये डेवलप कैसे हुई? एक स्वस्थ पर्सन के शरीर से, मतलब एक हेल्दी पर्सन की बॉडी से क्या किया गया, पेरिफेरल रेड blood सेल्स, जिन्हें हम लाल रुधिर कणिकाएँ भी बोलते हैं, उनको इकट्ठा किया गया और एक बीमार पर्सन के शरीर में डाला गया। जब डाला गया तो पता चला कि उस बीमार व्यक्ति की हालत में थोड़ा सा सुधार है। ठीक है, तो ये जो टेक्निक थी जिसमें कि हेल्दी पर्सन की बॉडी से रेड blood सेल्स को इकट्ठा करके एक बीमार पर्सन की, एक सिक पेशेंट की बॉडी में डाल के जो ओ, उसकी हेल्थ में सुधार आया, ये टेक्निक क्या कहलाई? Apheresis. इसलिए बोला गया है कि ये टेक्निक फर्स्ट टाइम डेवलप हुई 1950 में। ठीक है, और उसके बाद ये टेक्निक से और लोगों पे भी एक्सपेरिमेंट किया गया तो उस पे भी ये फ़ायदा किया और लोगों को भी, तो ये टेक्निक फिर धीरे धीरे पूरे संसार में या वर्ल्ड वाइड फैल गई। अब आता है plasmapheresis वाज इंट्रोड्यूस। अब वर्ड आता है plasmapheresis. ये plasmapheresis वर्ड जो है ये मिड नाइनटीन सेवेंटी, मतलब कि नाइनटी उन्नीस सौ सत्तर के बीच में और नाइनटीन एट्टी में इंट्रोड्यूस किया गया। कई जगह पे लिखा हुआ है कि ये नाइनटीन सेवेंटी में इंट्रोड्यूस किया गया, मिड नाइनटीन सेवेंटी में, और कई जगह पे लिखा गया है कि ये 1980 में इंट्रोड्यूस किया गया। तो जो भी ऑब्जेक्टिव अगर क्वेश्चन आता है तो जो भी ठीक लगे, जो भी दिया हो उस पर आप लगा सकते हैं। ठीक है, तो ये इंट्रोड्यूस कब हुआ? ये इंट्रोड्यूस हुआ जो रीनल रीनल डिजीज़ मतलब किडनी की प्रतिरक्षी तंत्र से रिलेटेड जो बीमारियां थी उनमें इसको सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया गया मिड नाइनटीन सेवेंटी या नाइनटीन एट्टी के बीच में। अब ये क्या है, इट वाज रिपोर्टेड। अब एक इसके अलावा इसको गुड पोस्चर डिजीज़ होती है, वो भी किडनी से रिलेटेड होती है, ठीक है। तो उसके मैनेजमेंट में इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स के बेनिफिट में भी इसको इंट्रोड्यूस किया गया, मतलब जाना गया plasmapheresis को। तब से लेके अब तक plasmapheresis को, जिसे हम therapeutic plasma exchange भी बोलते हैं, इसका यूज़ बहुत सारी किडनी की डिजीज़ में, बहुत सारी इम्यूनो इम्यून सिस्टम से रिलेटेड डिजीज़ में और बहुत सारे एंटीबॉडी से रिलेटेड डिजीज़ में इसका यूज़ किया जा रहा है। Plasmapheresis या जिसे हम therapeutic plasma exchange भी बोलते हैं या plasma exchange भी बोलते हैं खाली, ठीक है। तो यही नहीं है कि किडनी किडनी डिजीज़ में ही इसका यूज़ किया जा रहा है, बहुत सारी अदर डिजीज़ में भी इसका यूज़ किया जाता है। अब सबसे मेन बात आती है कि what is the difference between plasmapheresis and plasma exchange. Plasmapheresis में और plasma exchange में डिफरेंस क्या है, ठीक है। तो देखिए जो plasmapheresis है इसमें क्या होता है कि केवल बहुत स्मॉल अमाउंट में, small amount means only fifteen percent जो पेशेंट का जो blood है उसमें से केवल 50 परसेंट plasma ही रिमूव किया जाता है। मानिए कि अगर किसी पेशेंट के blood में 55 परसेंट, मतलब सभी पेशेंट जो होते हैं उनमें 55 परसेंट plasma होता है, तो केवल उसका 15 परसेंट का जो मतलब पंद्रह परसेंट जो हिस्सा है वही रिमूव किया जाएगा पेशेंट की बॉडी से, पूरा plasma रिमूव नहीं किया जाएगा। मतलब स्मॉल अमाउंट में जो plasma है वो जो भी बीमार पेशेंट है उसके blood से रिमूव किया जाएगा और उसके बदले कोई भी रिप्लेसमेंट फ्लूइड नहीं दिया जाता, ठीक है। तो ये जो टेक्निक है जिसमें कि स्मॉल अमाउंट में plasma रिमूव किया जाता है पेशेंट के blood से और रिप्लेसमेंट में कोई भी फ्लूइड नहीं दिया जाता, ये क्या कहलाती है, plasmapheresis. अब दूसरी टेक्निक आती है plasma exchange, जिसे हम therapeutic plasma exchange भी बोलते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है कि लार्ज अमाउंट में plasma को निकाला जाता है पेशेंट की बॉडी के पेशेंट से, मतलब पेशेंट के blood से। उसके अलावा रिप्लेसमेंट में फ्रेश फ्रोज फ्रेश मतलब ताज़ा plasma या फिर फ्रीज किया हुआ plasma या फिर स्टोर किया हुआ plasma देते हैं, या एल्ब्यूमिन देते हैं रिप्लेसमेंट में, या आइसोटोनिक सेलाइन वगैरह भी देते हैं, कभी-कभी ग्लूकोज वगैरह भी दे देते हैं, लेकिन स्मॉल अमाउंट में जब बीपी वगैरह का कुछ हो रहा हो, वरना तो आइसोटोनिक सेलाइन, एल्ब्यूमिन और फ्रेश फ्रोजन या स्टोर्ड plasma रिप्लेसमेंट में देते हैं क्योंकि हम बहुत ज़्यादा plasma उसकी बॉडी से निकाल चुके हैं, ठीक है। अब ये जो टेक्निक है, अब इसमें क्या होता है कि अगर क्यों ज़रूरत है कि हमने plasma निकाला उसकी बॉडी से, पेशेंट से, और हम उसके बदले रिप्लेसमेंट दें उसको, वो इसलिए ज़रूरत है कि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो पेशेंट को क्या हो जाएगा, हाइपोवोलीमिया हो जाएगा। पेशेंट का जो वॉल्यूम है जो blood का, वो क्या हो जाएगा, वो कम हो जाएगा। उससे क्या होगा, पेशेंट के कोलेप्स होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब कोलेप्स होगा पेशेंट तो क्या होगा, डेथ होने के चांसेस भी बढ़ जाएंगे ना। इसलिए इस सिचुएशन को मैनेज करने के लिए हम जितना भी लार्ज अमाउंट में plasma निकालते हैं उसके बदले रिप्लेसमेंट में एल्ब्यूमिन या कुछ ना कुछ फ्लूइड ज़रूर देते हैं। अब ये जो therapeutic plasmapheresis है या therapeutic plasma exchange वाली जो टेक्निक है, इसको मोस्ट प्रोबेबली ऐसा नहीं है कि कहीं पे भी करेंगे, नहीं, इसको हम कहाँ करते हैं, blood बैंक में करते हैं, dialysis centre पे करते हैं, हॉस्पिटल्स में करेंगे, क्लिनिक्स में करेंगे, या कोई भी फिजिशियन जिसने कि अपना सेपरेट मतलब क्लिनिक्स खोल रखे हैं या ऑफिसेज बना रखे हैं जिसमें कि उसने इमरजेंसी से रिलेटेड सभी चीज़ें रख रखी हैं, तो दैट पॉइंट पे हम इसको कर सकते हैं therapeutic plasma exchange को या plasma exchange को, ठीक है। अब ऐसा क्यों करेंगे, क्योंकि देखिए हम जो पेशेंट है उसकी बॉडी से लार्ज अमाउंट में plasma को रिमूव कर रहे हैं, ठीक है, और उसके बदले क्या दे रहे हैं, एक तो लार्ज अमाउंट में plasma को रिमूव कर रहे हैं, उसके बदले हम रिप्लेसमेंट में उसको फ्लूइड दे रहे हैं क्योंकि हाइपोवोलीमिया ना हो। अब जो फ्लूइड दिया है, ज़रूरी थोड़ी नहीं है कि उस पेशेंट को वो मतलब उसकी पेश, उस पेशेंट की बॉडी उसको फटाफट से एक्सेप्ट ही कर लेगी, ऐसा भी तो हो सकता है कि वो ना एक्सेप्ट करे और पेशेंट को कुछ कॉम्प्लिकेशन हो जाए, ठीक है। तो ये जो कॉम्प्लिकेशंस ना हो उससे बचने के लिए, या हो भी जाएं, ठीक है, तो उन कॉम्प्लिकेशंस को कैसे उनसे बचा जाए और कैसे पेशेंट को रिवाइव किया जाए, इसी चीज़ को देखते हुए इस therapeutic plasmapheresis को हम कहाँ करते हैं, dialysis centre पर या किसी भी blood बैंक में या कुछ भी क्लिनिक्स वगैरह में करते हैं। और करता कौन है, करते वो लोग हैं जो इस चीज़ में plasma exchange वाले या plasmapheresis की टेक्निक में क्या होते हैं, एक्सपर्ट होते हैं। ऐसा नहीं है कि किसी को भी आप plasma exchange करने के लिए लगा देंगे, ठीक है, तो इसके लिए ट्रेंड पर्सन होने चाहिए। दूसरा प्रोसे-, दूसरा इसमें क्या है कि इस प्रोसीजर में आ, क्या रहता है कि क्लॉटिंग वगैरह ना हो, उसके लिए तो आपको पता ही है कि हम एंटीकोगुलेंट वगैरह देते हैं, ठीक है। Plasma, so plasmapheresis procedure should be perform, ये मैंने आपको सारा कुछ बता ही दिया है। अब आगे आते हैं therapeutic plasmapheresis. अब therapeutic plasmapheresis क्या है, ये एक स्पेशल प्रोसीजर है जो कि क्या करता है, फिल्टर करता है blood को। मतलब सिमिलरली होता है, ये dialysis जैसे होती है ना वैसा ही होता है, लेकिन इसमें होता क्या है, इसमें क्या होता है कि blood तो फिल्टर किया जाता है लेकिन उसमें से केवल हार्मफुल antibodies निकलती हैं। हार्मफुल antibodies को निकाला जाता है, ना कि अदर चीज़ों को। तो इसमें से हार्मफुल antibodies निकलेंगी और जो वेस्ट होते हैं वो जाएगा। तो सबसे मेन जो फोकस है वो कहाँ है, हार्मफुल antibodies को रिमूव किया जाता है और blood को भी फिल्टर किया जाता है, ठीक है। दिस प्रोसीजर ये भी मैंने आपको बता दिया। कभी-कभी ये जो प्रोसीजर है ये कहाँ होता है, आईसीयू में, अगर बहुत ज़्यादा पेशेंट सिक है दैट सिचुएशन में, ठीक है। इस प्रोसीजर में क्या होता है, लार्ज क्वांटिटी में ये जो हम आप बोल रहे हैं ना कि हम plasmapheresis कर रहे हैं, हम plasmapheresis नहीं करते अपने सेंटर पे। हम क्या करते हैं, therapeutic plasma exchange या therapeutic plasmapheresis करते हैं। हम plasmapheresis नहीं करते, क्योंकि मैंने आपको plasmapheresis में और therapeutic plasma exchange में क्या बता दिया, डिफरेंस बता दिया है। तो हम जो अपने सेंटर पे करते हैं dialysis वगैरह पे, हम क्या करते हैं, therapeutic plasma exchange या उसका दूसरा नाम therapeutic plasmapheresis है, ठीक है, इसको हम करते हैं। तो इस प्रोसीजर में आपको मैंने पूरा बता ही दिया कि बहुत लार्ज अमाउंट में मतलब plasma निकालते हैं और उसके रिप्लेसमेंट में जो भी आइसोटोनिक सॉल्यूशन है या एल्ब्यूमिन है वो सब हम उसको देते हैं। अब इस प्रोसीजर के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती हैं therapeutic plasma exchange के लिए या therapeutic plasmapheresis के लिए? तो इस प्रोसीजर के लिए एक वास्कुलर एक्सचेंज चाहिए, चाहे वो इंट्राजुगुलर हो या फिमोरल कैथेटर हो, ठीक है, और इसके अलावा एवी फिस्टुला हो और एवी ग्राफ्ट हो। मतलब एक वास्कुलर एक्सचेंज चाहिए, चाहे वो जुगुलर फॉर्म में हो, चाहे वो फिमोरल कैथेटर के द्वारा हो, चाहे फिस्टुला बना हो उस पेशेंट का, चाहे ग्राफ्ट बना हो, लेकिन वास्कुलर एक्सेस चाहिए। इसके अलावा plasma फिल्टर चाहिए। नेक्स्ट है hemodialysis मशीन चाहिए जिसपे जिसमें कि blood पंप और blood लाइन हो, जैसे कि हम इसको बोल सकते हैं हेमेटो सर्किट चाहिए। और ह्यूमन एल्ब्यूमिन चाहिए, कितने परसेंट वाली, 4.5 से 5% वाली। और हेमेटो सर्किट मैंने आपको बता दिया। crystalloid चाहिए। अब crystalloid क्या है, ये एक एक्वस सॉल्यूशन है, मतलब पानी वाला सॉल्यूशन है जो कि बनता है पानी से और स्मॉल सॉल्यूट्स, कुछ स्मॉल सॉल्यूट्स होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं इलेक्ट्रोलाइट्स, आइसोटोनिक सॉल्यूशन, ग्लूकोज, इनसे मिलके ये बना होता है। मतलब नॉर्मल सेलाइन आप बोल सकते हैं कि हमें आइसोटोनिक सॉल्यूशन मतलब नॉर्मल सेलाइन चाहिए crystalloid में। और blood फ्लो रेट आपका plasmapheresis के समय पे 80 से 150 एम एल पर मिनट ही होना चाहिए, इसीलिए इसमें एंटीकोगुलेंट की ज़रूरत होती है क्योंकि blood फ्लो रेट बहुत कम होता है।
एंटीकोगुलेशन चाहिए, लाइक हिपेरिन हो तो भी चलेगा, और कहीं कहीं पे हिपेरिन भी यूज़ करते हैं और सिट्रेट सॉल्यूशन भी यूज़ करते हैं। सिट्रेट क्या है, जैसे हमारा पार्ट ए पार्ट बी है बाइकार्बोनेट सॉल्यूशन, ऐसे ही सिट्रेट सॉल्यूशन आता है, ठीक है। कई कई बार क्या करते हैं कि एल्ब्यूमिन को और जो नॉर्मल सलाइन होता है उसको फिफ्टी फिफ्टी परसेंट के रेशो में क्या हो जाता है, मिक्स कर लेते हैं और plasma के रिप्लेसमेंट में इसको भी यूज़ करते हैं। तो ये इसकी रिक्वायरमेंट है plasma therapeutic plasmapheresis की। अब देखिए, अब ये कुछ पिक्चर दिए हुए हैं जिसमें कि ये पेशेंट दिया गया है कि ये पेशेंट है, यहाँ से हम एंटीकोगुलेंट वगैरह दे रहे हैं। जब भी आप plasmapheresis के लिए ब्लड लाइन को यूज़ करते हैं उसको एंटीकोगुलेंट से बहुत अच्छी तरीके से प्राइमिंग किया जाता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये कोई भी पेशेंट है, यहाँ से हमने लिया, पेशेंट को एंटीकोगुलेंट वगैरह दिया, इसके बाद ये आगे आया ब्लड पंप से होता हुआ, और फिर बाद में ये जो सारा ब्लड है ये फ़िल्टर में ब्लड जो फ़िल्टर होता है जो हम यूज़ करते हैं, जैसे dialysis फ़िल्टर है, ऐसे ही ये फ़िल्टर में आता है। लेकिन इसमें डिफरेंस क्या होता है, जब dialysis फ़िल्टर को हम लगाते हैं तो दोनों तरफ ऊपर भी और नीचे भी कपलर का यूज़ करते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि ऊपर वाले हिस्से को क्या कर दिया जाता है, बंद कर दिया जाता है, और जो ये वाला जो हिस्सा है, नीचे वाला जो हिस्सा है, यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ से एक तरफ से वेस्ट जाता है और दूसरी तरफ से जो सब्सटीट्यूट फ्लूइड है वो अपना निकलते हुए आगे बढ़ते हुए यहाँ से होते हुए और इससे मिलता हुआ पूरा फ़िल्टर होता हुआ क्या करता है, ये पेशेंट की बॉडी यहाँ से जाता हुआ और ये पेशेंट की बॉडी में चला जाता है, ठीक है। यहाँ पे एक और पिक्चर दी है, ऐसे ही दी है, और मैं इसका पूरा क्लियर आगे वाले उसमें शो करूँगी, क्योंकि अभी इसका प्रोसीजर और टेक्निक मैंने नहीं बताए, वो मैं आगे प्रोसीजर वगैरह बताऊँगी तब ज़रूर बताऊँगी अच्छी तरीके से। सॉरी, अब हमने रिक्वायरमेंट इसकी पढ़ ली, अब आते हैं हम ब्लड पे, क्योंकि अब हमने ये सब पढ़ा है तो इसके लिए हमें ब्लड के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो I think कि आज बहुत हो गया, तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.